हेलो स्टूडेंट्स, जय हिंद। This is Rajat Prabhakar, welcome to Kaksha Kendra classes. प्यारे बच्चों, आज की एक और शॉर्ट क्लिप में हम सीखने वाले हैं types of matrix का एक और टाइप। तो समझते हैं क्या है वो, scalar matrix है बेटा। तो scalar matrix को देखने के लिए अब हम आगे बढ़ते हैं। Scalar matrix जैसा कि आप देख रहे हैं, स्केलर, स्केलर मतलब क्वांटिटी सेम होना, ठीक है, अदर देन वन होना। अदर देन वन के अलावा कोई भी आप इसमें एलिमेंट्स को पुट करेंगे, ठीक है, तो वो स्केलर क्वांटिटी कहलाएगा। लेकिन आपको स्केलर रखनी कहाँ पर है वो सीखने की बात है। तो सबसे पहले डेफिनेशन पढ़ते हैं। कह रहा a diagonal matrix is said to be a scalar matrix if its diagonal okay elements are equal. Diagonal elements same है, यानी कि नॉन डायगोनल एलिमेंट्स को क्या करना है वो देख लेते हैं। That is a square matrix B equals to B I J N by N is said to be a scalar matrix. ध्यान से देखिए, जहां पर B I J is equals to zero, जहां पर I is not equals to J, जब आई जे के इक्वल नहीं है तो वो नॉन डायगोनल एलिमेंट है। कैसे? जैसे आई जे के इक्वल नहीं तो बी वन टू, समझ में आई, B two three, B two one, ऐसी बी थ्री टू, ये सारे के सारे नॉन डायगोनल एलिमेंट्स हैं। कैसे हैं वो भी देख लेते हैं, ध्यान से देखिएगा। ये देखिएगा आपके सामने, ये हो गया आपका बी वन, ये हो गया B one two, B one three, B two one, B two two, B two three, B three one, B three two, B three three. तो आपको मैंने क्या बताई थी बेटा, मैंने आपको ये बताई थी कि ध्यान से देखिए, ये एलिमेंट्स क्या हो गए, डायगोनल एलिमेंट्स, पिछली क्लिप में मैं समझा चुका हूं, और बाकी हो गए नॉन डायगोनल एलिमेंट्स। तो उसने क्या कहा, एलिमेंट्स आर इक्वल, कौन से, डायगोनल एलिमेंट्स इक्वल हैं, तो ठीक है इक्वल कर देंगे। बाकी नॉन डायगोनल एलिमेंट्स क्या है, जीरो है, तो बना दो फिर, आपके लिए क्या ही मुश्किल है। तो देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल ले लेते हैं, मैंने यहाँ पर ले लिया root five zero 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 root five zero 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 root five, understood. तो ये आप अगर ध्यान से देखेंगे तो ये हो गया आपके सामने क्या, नॉन डायगोनल एलिमेंट जीरो है, बाकी डायगोनल एलिमेंट स्केलर क्वांटिटी है। स्केलर क्वांटिटी मतलब इक्वल होते हैं। तो ये हो गया आपके सामने क्या एग्जाम्पल का scalar matrix का। आप जरूरी नहीं रूट फाइव लें, आप टू ले सकते हैं, माइनस वन ले सकते हैं, पर डायगोनल एलिमेंट आपको सेम ही रखने होंगे। Got it? I hope आपको ये क्लिप बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। ऐसी और मजेदार और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए जुड़े रहिए हमारे यूट्यूब चैनल Kaksha Kendra के साथ। जय हिंद।